हेलो, नमस्कार किसान भाइयों, Real Farmer Education में आपका स्वागत है। मैं विकास गौड़। तो किसान भाइयों, जैसे हम वीडियो ला रहे हैं, अभी तक जितनी बार वीडियो आई हैं, यानी मैं नौ पार्ट डाल चुका हूं आलू के, और मैं <clears throat> और भी आलू की वीडियो लाने वाला हूं। तो उससे पहले अभी फ़िलहाल आलू के लिए कोई वीडियो नहीं है, तो इसलिए मैं आज गेहूं की वीडियो लेके आया हूं, गेहूं के बारे में। और आलू के बारे में मेरी कल एक वीडियो फिर आने वाली है कि आलू मेरा एक महीने का हो गया है, उसके बाद जो मैंने खाद डाला उसकी वीडियो आने वाली है। तो किसान भाइयों, पहले इस गेहूं की वीडियो को देखिए और इसमें चलो मैं समझाता हूँ ये मैं इस वीडियो को आपके पास क्यों लाया हूँ। किसान भाइयों, ये साधारण गेहूं नहीं है जो आप देख रहे हो, ये कोई साधारण गेहूं नहीं है। इसकी जो पैकिंग है ये चालीस किलो वाली नहीं है, ये बीस किलो की पैकिंग है। इसके बारे में मैं अभी आपको क्लियर बताने वाला हूँ। तो किसान भाइयों, ये जो आप देख रहे हो सम्राट तीन सौ तीन है, आप जो देख रहे हो ये रिसर्च सीड है, जो आप देख रहे हो रिसर्च, ये रिसर्च सीड है। और इसकी कीमत भी मैं बता रहा हूँ किसान भाइयों, रिसर्च सीड की ये चालीस से पैंतालीस रुपये किलो पड़ रहा है। और सत्तर चौंतीस भी आया है एक, उसकी जो कीमत है वो साठ रुपये के करीब है, दुकान दे दुकान वाले दे रहे हैं। और और सरकारी रेट पता नहीं है, लेकिन दुकान वाले तो चालीस, ये मुझे पैंतालीस रुपये किलो पड़ा है तीन सौ तीन। तो किसान भाई ये चलिए मैं इसके बारे में अभी बात करूंगा अभी आपको। चलिए मैं गेहूं पहले दिखाता हूं खोल के। ये <clears throat> इसमें पोटास और डीएपी डालूंगा, केवल मैं दो ही चीज़ डालूंगा अभी फ़िलहाल। तो चलिए पहले गेहूं दिखाता हूं आपके लिए। तो चलिए किसान भाइयों, गेहूं देखिए, गेहूं किसान भाइयों काफ़ी सुंदर और बढ़िया है, खाने में भी बढ़िया है और मोटा भी है। गेहूं में कोई दिक्कत नहीं है, गेहूं बढ़िया गेहूं है। और वैसे किसान भाइयों ये रिसर्च सीड है और इसकी जो पैदावार बताई जा रही है वो साढ़े पाँच कुंटल के करीब बताई जा रही है, यानी पाँच से छः कुंटल के बीच में बताई जा रही है। और इसकी कीमत भी किसान भाइयों, आप जो गेहूं देख रहे हो कितना बढ़िया गेहूं है, इसकी कीमत भी किसान भाइयों पैंतालीस रुपये किलो पड़ी है मुझे। तो ये मैं एक एकड़ के लिए लाया हूँ, इसकी मैं पैदावार और इसकी भी, भी वीडियो लाता रहूँगा मैं। और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके पास आलू और गेहूं की सारी वीडियो मिलेंगे। और मक्के की मैं वीडियो पूरी डाल चुका हूं, मक्के की जो फसल होती है उसके बारे में पूरी जानकारी दे चुका हूं इस चैनल पर। मक्की भी, मक्के की वीडियो देख सकते हो प्ले लिस्ट में जाके, या वैसे देख सकते हो। तो किसान भाइयों, ये मैं मशीन से बुवाई करा रहा हूँ, तो ये डीएपी का खांचा है, जो इसमें ये दांते देख रहे हो, जो इसमें ये कटोरी नुमा ये खांचे हैं, इसमें डीएपी जाती है थोड़ी मात्रा में और तुरंत गेहूं के साथ खेत में पहुंच जाती है। इतनी जाती है, केवल इतनी इतनी जाती है डीएपी, तो तुरंत इसके साथ चलती रहती है। लेकिन किसान भाइयों, हम पे एक गलती हो गई है, मैं किसान भाइयों को आपके लिए वो गलती नहीं करने दूंगा। मैं अभी आपके लिए बता रहा हूँ कि क्या गलती हुई है। किसान भाइयों, जब भी आप गेहूँ से बोने वाली जो गेहूँ बोने वाली मशीन है उसमें डीएपी के साथ पोटास मिला लेते हैं, जैसे हमने मिला ली है। आप ये गलती कभी मत करना, ये हमने गलती कर ली थी बिना मशीन वाले को पूछे, हमने इसे डीएपी में मिला लिया था, तो इससे बुआई नहीं हो पा रही थी और डीएपी हमारी जम नीचे बैठ रही थी, यानी पोटास तो हमारी जा ही नहीं रही थी, तो मतलब खाद सही तरह नहीं डल रहा था। तो हमने फिर छिड़का विधि से ये डाला है। तो अभी मैं बताऊंगा, अभी आप देखोगे कि हाँ वास्तव में छिड़का विधि से डाल रहे हैं हम। तो ये देखिए, ये जो भर रहे हैं और मशीन हमने खड़ी करवा दी। मशीन वाले ने बोला है कि ये नहीं हो पाएगा, इससे मैंने बहुत कोशिश कर ली। हमने डीएपी में पानी की मिला के उस पर चिपकाने के लिए भी कोशिश की, नहीं हुआ, कोई सक्सेस नहीं हुआ। ये देखो, ये भर के ले आ रहे हैं, ये छिड़का विधि से बो रहे हैं पहले खाद को, उसके बाद गेहूँ हम मशीन से बोएंगे। और किसान भाइयों एक बात मैं बता दूं, ये जो मशीन है इसमें हमने फीडिंग करा है और मैं आपके लिए बता दूं कि जो बीज ला रही है उससे पहले उसकी पूछ लेना कितने किलो बीघे का बोना है, क्योंकि बीघे छोटे बड़े भी होते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे आठ से साढ़े आठ किलो बीघे का बताया है, यानी इससे ज़्यादा हमने बोए और आठ नौ आठ नौ के बीच में अगर इसको बोते हैं तो इसकी पैदावार बहुत बढ़िया आएगी। मशीन से आठ किलो बीघे का बताया गया है ये, क्योंकि ये कम बीज पड़ता है, यानी फुटेर ज़्यादा करेगा। अभी मैं बताऊंगा, आप देखता रहूँगा फुटेर ज़्यादा कर रहा है क्या कर रहा है, तो वो मैं सारी वीडियो लाऊंगा। तो आप फिलहाल इस वीडियो को अगर ये अच्छी लग रही है आपको वीडियो, या मेरी मेहनत जो मैं कर रहा हूँ वो अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ मुझे लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो किसान भाइयों, आपके लिए कोई भी परेशानी हो गेहूँ और आलू की खेती के बारे में तो मुझ मुझसे कमेंट में आप बता सकते हो, आपकी प्रॉब्लम तुरंत सॉल्व होगी। यानी मैं शाम को कमेंट चेक करता हूँ, डेली शाम को कमेंट चेक करता हूँ। अगर आप कमेंट करोगे तुरंत मैं रिप्लाई दूंगा। तो तो किसान भाइयों, ये मेरी वीडियो कल आएगी ये आलू के बारे में, अब एक महीने का हो गया है। तो जय किसान, जय अन्नदाता। नमस्कार मेरे प्यारे किसान भाइयों।